Hi twelfties, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने staffing chapter की Case Studies को स्टार्ट करेंगे और कोशिश करेंगे गाइस कि ज़्यादा से ज़्यादा Case Studies हम एक वीडियो में कवर कर सकें और हमें अच्छी तरीके से समझ भी आए। इसके साथ साथ गाइस केस स्टडी को सॉल्व करने का क्या तरीका होता है आप सभी को पता होगा कैसे सॉल्व करते हैं Case Studies. सबसे पहले हम केस स्टडी के नीचे के क्वेश्चंस पढ़ते हैं और उसके बाद क्वेश्चन पढ़ने के बाद उनको हम केस स्टडी में ढूंढते हैं। तो फर्स्ट स्टेप होता है उन क्वेश्चंस को पढ़ना, ना कि Case Studies को पढ़ना। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। अब हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले staffing की केस स्टडी। तो staffing में गाइस देखो बहुत सारे टॉपिक हैं आपके। Staffing का मीनिंग है, आपका staffing का प्रोसेस है, सिलेक्शन का प्रोसेस है, इसके साथ साथ आपके ट्रेनिंग डेवलपमेंट है, कितने टाइप की ट्रेनिंग होती है, रिक्रूटमेंट कितने टाइप से किया जाता है, बहुत सारे टॉपिक है। तो सबसे पहले आप अपनी बुक में से इन टॉपिक को ज़रूर एक बार रिवाइज करो ताकि आपका कंसेप्ट जो है, जो बुक में दे रखे हैं वो क्लियर होने चाहिए। अब हमारी सबसे पहली जो केस स्टडी है इसमें इन्होंने बोला है identify the source of employment adopted by Fair Deal Limited, यानी कि एम्प्लॉयमेंट का कौन सा सोर्स इन्होंने यूज़ किया था। ठीक है, तो अब हम केस स्टडी पढ़ते हैं जिसमें क्या बताया है, board of director of a Fair Deal Limited has formulated a policy for human resource development. Board of director ने ना पॉलिसी बना दी है किसके लिए, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट के लिए, यानी कि एचआर डिपार्टमेंट के लिए। आगे वो क्या कहते हैं, according to this policy certain standard will have to be taken in consideration prior to the appointment of person in the company. वो कहते हैं कि जब भी हमें कंपनी में किसी पर्सन को अपॉइंट करना है तो हमें कुछ बातों का ध्यान रखना है। Some of the main standards are, कौन से स्टैंडर्ड्स उन्होंने तैयार करे, existing employee of the company should be motivated, यानी कि आपको आपके जो पास में एम्प्लॉयज़ हैं जो काम कर रहे हैं उनको मोटिवेटेड रखना है। दूसरा, selection should be riskless, यानी कि हम अगर न्यू एम्प्लॉयज़ रखते हैं तो हमें रिस्क लेने की ज़रूरत नहीं है। And should not need any induction, यानी कि उनको कोई इंट्रोडक्शन वाला सिस्टम नहीं चाहिए। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि कौन से सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट की बात कर रहे हैं, देखो आपके पास दो टाइप के सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट होते हैं, इंटरनल एंड एक्सटर्नल। इंटरनल में उसके अगेन दो पार्ट आते हैं जिसमें प्रमोशन कर सकते हैं हम लोग या ट्रांसफ़र करते हैं। ठीक है, इसमें हम अपने एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ से ही अपने जॉब को फिल करते हैं। और एक्सटर्नल में होते हैं बाहर से एम्प्लॉयज़ को हम लोग रिक्रूट करते हैं, हायर करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हमें कैसे पता चलेगा कि ये इंटरनल की बात कर रहे हैं एक्सटर्नल की? तो देखो ये बोल रहे हैं कि इंटरनली जो हमारे पास एम्प्लॉयज़ हैं उनको मोटिवेट रखना है, हमें किसी का इंट्रोडक्शन कराने की ज़रूरत नहीं है, हमें जो भी अपॉइंटमेंट करनी है वो रिस्क लेस होनी चाहिए कि भाई गलत कहीं एम्प्लॉय तो नहीं सेलेक्ट हो गया, काम नहीं कर रहा, तो वो सब चीज़ें नहीं चाहिए। तो यानी कि ये डायरेक्टली बात कर रहे हैं इंटरनल रिक्रूटमेंट की, क्योंकि इंट्रोडक्शन ना देना पड़े तो वो तो इंटरनल ही हुआ ना।
तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा? इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट की यहाँ पे बात कर रहे हैं। फिर उन्होंने बोला state briefly the meaning of the same, फिर हमें इसका मीनिंग एक्सप्लेन कर देना है कि इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट क्या होता है। सेकेंड है गाइस पुष्पांजलि प्राइवेट लिमिटेड की कंपनी के बारे में है, ठीक है। In your opinion which source of recruitment should be used by HR manager, यानी कि यहाँ पर भी सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट के बारे में ही पूछ रहे हैं, यानी कि इंटरनल सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट या फिर एक्सटर्नल जो एचआर मैनेजर ने चूज किया है। अब ये क्या कहते हैं, Pushpanjali private limited is a renowned company manufacturing different kind of gifts. Gifts company क्या बनाती है, बहुत सारे गिफ्ट्स बनाती है अलग अलग तरीके के। And company is the need of some employees, company को एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत है। Mister Subhash, Subhash Khaturiya HR manager is keen to select such person as are, as are well equipped with the latest knowledge. वो कहते हैं कि हमें तो भाई ऐसे पर्सन को चुनना है जो कि जिसके पास लेटेस्ट नॉलेज हो, यानी कि जो अभी अभी सारी चीज़ें सीख कर आया हो। He also desired that the area of selection should be extensive, यानी कि हम जो भी सिलेक्शन करें हमारे पास बहुत सारी चॉइस होनी चाहिए, एक्सटेंसिव एरिया होना चाहिए, बड़ा एरिया होना चाहिए। हमारे पास सिर्फ दो तीन ऑप्शंस नहीं बल्कि दो सौ से तीन सौ ऑप्शन होने चाहिए या फिर इससे ज़्यादा। तो आपके हिसाब से ये कौन सा रिक्रूटमेंट का बात कर रहे हैं, कौन सी रिक्रूटमेंट की बात कर रहे हैं, इंटरनल या एक्सटर्नल? यहाँ पे डायरेक्टली एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट की बात हो रही है क्योंकि उसी में हमारे पास बहुत सारे सीवीज आते हैं और हम उनमें से पर्सन को सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद उन्होंने उसका मीनिंग पूछ लिया, सो आपको मीनिंग याद करना है और उसको करेक्टली लिखना भी है। इसके बाद है third case study guys, identify the source of recruitment referred to the to in the above paragraph. इसमें भी सेम इंटरनल एक्सटर्नल, तो यानी कि इन केस स्टडी से आपका इंटरनल और एक्सटर्नल का जो आ, पूरा कंसेप्ट है वो क्लियर हो जाएगा। अगर इस पर केस स्टडी आती है तो आप आराम से आंसर दे पाओगे। इसमें क्या कहा गया, it is the custom of a company to avoid to say no to any person who approaches it for a job. वो कहते हैं कि भाई ये कंपनी की पॉलिसी है कि हमें अपने कस्टम है, मतलब रिवाज है कि हमें अपने किसी भी पर्सन को मना नहीं करना। किस वे में मना नहीं करना कि जब अगर वो लोग जॉब के लिए हमारे पास आते हैं तो हम उन्हें ना नहीं कहेंगे। Rather it gets his applications and tell him that as and when company required his service he will be called. हम उन्हें ये कहेंगे कि आप हमें अपना सीवी दे दो, जब भी हमें आपकी ज़रूरत होगी हम आपको ज़रूर कॉल करके बुलाएंगे। Okay, in this way company acquire database. Company के पास भी बहुत सारे सीवी इकट्ठे हो गए, जब आप मना नहीं करोगे तो बहुत सारे एम्प्लॉयज़ आएंगे तो वो आपको सीवी तो देंगे। अब इसके बाद क्या कहते हैं, its advantage is that at the time of need a suitable applicant out of the database can be called for interview. फ़ायदा क्या हुआ गाइस, जब भी उन्हें ज़रूरत होती थी वो उन सीवीज में से देखते थे और पर्सन को कॉल करके बुला लिया करते थे। Thus the company is saved from expense on advertisement. अब, अब कंपनी को एडवर्टाइजमेंट देने की नीड नहीं होती थी क्योंकि उनके पास ऑलरेडी इतना डेटा कलेक्ट हो रखा होता था। तो यहाँ पर हम लोगों को आइडेंटिफाई करना है सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट।
सो गाइज यहाँ पे कौन सा सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट है? देखो सब जो एप्लीकेशन आ रही है वो बाहर से आ रही है, एक्सटर्नल है, लेकिन उसमें भी उसका कौन सा पार्ट है, तो that is the casual callers. Casual callers क्या होता है, जिसमें हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट लोग जो है अपने सीवीज डिपॉजिट करके चले जाते हैं, यानी कि सबमिट करके चले जाते हैं, और कंपनी एक डेटाबेस मेंटेन करके रखती है और जब भी उसको नीड होती है वो उसे कॉल करके बुला लेती है। तो इसे हम कैजुअल कॉलर्स कहते हैं एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट में। उसके बाद आपको इसका मीनिंग एक्सप्लेन कर देना है, ठीक है। तो मीनिंग जो आप एक्सप्लेन करोगे वो कैजुअल कॉलर का करोगे, ठीक है। अब फोर्थ केस स्टडी क्या है गाइस, जिसमें बीरू नंदन के बारे में है। चलो इसमें भी हमें आइडेंटिफाई करना है type of source of recruitment. तो यानी कि अब आप समझ जाओ सोर्स ऑफ रिक्रूटमेंट में कोई गलती नहीं होनी चाहिए, इतनी Case Studies हम लोग कर रहे हैं, राइट। सो इधर हमसे बात करी गई है identify the type of source of recruitment. Biru Nandan जो है चेयरमैन है ललित ग्रुप ऑफ कंपनीज का, founded Biru University for under graduate and post graduate course in a diverse discipline. भाई चेयरमैन है ललित ग्रुप ऑफ कंपनीज का, और उसके क्या है गाइस, यूनिवर्सिटी है जहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएट एंड ग्रेजुएशन के कोर्सेज कराए जाते हैं different different. The information technology department of the Lalit Power Limited had a few vacancy related to cyber security. देखो अब उनके वहाँ पे जॉब निकल रखी है साइबर सिक्योरिटी में। The human resource department of the company decided to recruit fresh engineering graduate from Biru University for the same. वो कहते हैं हमारी तो यूनिवर्सिटी है, यहाँ पे इतना बच्चा पढ़ रहा है भाई, इधर से ही रिक्रूट कर लेते हैं। तो ये देखो एक्सटर्नल है, क्योंकि इंटरनल में तो सिर्फ प्रमोशन और ट्रांसफ़र होता है, यहाँ पे एक्सटर्नल है, लेकिन एक्सटर्नल में भी कौन से और किसकी बात करी जा रही है, तो एक्सटर्नल में गाइस बात करी जा रही है कैंपस रिक्रूटमेंट की। किसकी बात करी जा रही है? कैंपस रिक्रूटमेंट, जिसमें हम लोग डायरेक्टली कॉलेजेस से, यूनिवर्सिटी से एम्प्लॉयज़ को मतलब, अ, मतलब कैंडिडेट्स को हायर कर लेते हैं, ठीक है। तो आपको पता है एक्सटर्नल रिक्रूटमेंट के देर आर मेनी टाइप्स, जिसमें आपका कैंपस रिक्रूटमेंट, एम्प्लॉयज़ रिकमेंडेशन और बहुत सारी चीज़ें आ जाती है गाइस, कैजुअल कॉलर्स आ जाते हैं आपके, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आ जाता है, प्लेसमेंट एजेंसी आ जाती है, एडवर्टाइजमेंट आ जाता है, तो बहुत सारे हैं, आपको वो ज़रूर याद होनी चाहिए। तभी मैं कह रही हूँ कि केस स्टडी से पहले आपका चैप्टर का कंसेप्ट पूरी तरीके से क्लियर होना चाहिए। सो, अब हम पढ़ते हैं गाइज अपनी नेक्स्ट केस स्टडी, जिसमें वो बात कर रहे हैं The above discussion is indicating an important function of management. Name the function of management. तो यहाँ पर वो मैनेजमेंट के किसी important function की बात कर रहे हैं और हमें वो फंक्शन बताना है। तो हमें तो पता ही है मैनेजमेंट के पांच फंक्शन होते हैं, planning, organising, staffing, directing, controlling, जिसे हम पॉज डीसी कहते हैं। उनमें से वो पूछ रहे हैं किस फंक्शन की बात करी जा रही है। तो गाइस देखो, Zenith Limited is a highly reputed company. भाई जेनिथ लिमिटेड काफ़ी हाईली रेप्यूटेड कंपनी है and many people wants to join this company. सब लोग इस कंपनी को ज्वाइन करना चाहते हैं। The employee of this organization are very happy, सारे एम्प्लॉयज बड़े खुश हैं and they discuss how they came in contact with this organization, कि हम इस ऑर्गेनाइजेशन में कैसे आए।
जिसमें अमन कहता है said that he was introduced by the present sales manager Mister John. Aman कहता है कि मुझे तो यहाँ पर जो जॉन है सेल्स मैनेजर उसने इंट्रोड्यूस कराया, ठीक है। बेनू कहता है that he had applied through the newspaper and was appointed as a HR manager, कि मुझे तो न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट दिखा और मैं आ गया यहाँ पे। इसके बाद वैभव कहता है he was neither related to any of the employ, भाई मुझे तो किसी ने इंट्रोड्यूस नहीं कराया, nor there was any advertisement in the newspaper, ना ही मैंने कोई एडवर्टाइजमेंट देखी, फिर कैसे आए भाई। Even then he was directly called from IIM Ahmedabad from where he was about to complete his MBA, कि मुझे तो मेरे कॉलेज से ही उठा लिया गया था और मैं आ गया, यानी कि कैंपस रिक्रूटमेंट के थ्रू। अब हमसे पूछा गया था गाइस फंक्शन बताने का, तो देखो यहाँ पे किस फंक्शन की बात हो रही है, प्लानिंग की हो रही है नहीं, ऑर्गेनाइजिंग की हो रही है नहीं, staffing की हो रही है यहाँ पे बात। सो फंक्शन तो staffing है। इसके बाद वो पूछते हैं बी पार्ट में the management function identify in a part A follow a particular process, explain the step of this process which is being discussed in the above para. तो वो यहाँ पे इस प्रोसेस में से किसके बारे में बात कर रहे हैं? सो गाइज वो यहाँ पर बात कर रहे हैं रिक्रूटमेंट के बारे में। किसके बारे में बात कर रहे हैं? रिक्रूटमेंट के बारे में कि हमें किस तरीके से रिक्रूट किया गया। इसमें वो ये भी मेंशन कर सकते हैं कि आप हमें बताओ कि लाइनों को, लाइन को कोट करके कि भाई उनका कैसे रिक्रूटमेंट हुआ। तो जैसे अमन है, अमन का रिक्रूटमेंट किस तरीके से हुआ है? सेल्स मैनेजर, तो, अ, सेल्स मैनेजर ने उसे इंट्रोड्यूस कराया, तो that is recommendation of employ. देखो एक्सटर्नल के बहुत सारे टाइप हैं, आपको एक्सटर्नल के टाइप सारे याद होने चाहिए टिप्स पर, ठीक है, जिसमें कैंपस रिक्रूटमेंट, आपका रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉय आ जाता है, एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आ जाता है, प्लेसमेंट एजेंसी के थ्रू रिक्रूटमेंट, एडवर्टाइजमेंट के through, casual callers, direct recruitment, तो बहुत सारे टाइप्स है। तो वो सबसे पहले आपको उसके कंसेप्ट क्लियर होने बहुत ज़रूरी है। तो लर्निंग तो हमें बिजनेस में चाहिए चाहिए। इसमें अमन जो बात कर रहा है वो रिकमेंडेशन ऑफ एम्प्लॉय की बात कर रहा है, बेनू जो बात कर रहा है वो एडवर्टाइजमेंट की बात कर रहा है, और वैभव की जो बात हो रही है गाइज वो कैंपस रिक्रूटमेंट की हो रही है। तो वो आपसे इसके बारे में भी पूछ सकते हैं कि आप बताओ कि अमन, बेनू और वैभव का रिक्रूटमेंट किस सोर्स ऑफ, किस तरीके से हुआ है। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट केस स्टडी है गाइस, उसमें वो कहते हैं state the next three step that they will have to undertake for obtaining a satisfied workforce for their handicraft unit. हमें नेक्स्ट थ्री स्टेप बताने हैं, तो पहले तो हमें पहले <laughs> तो स्टेप पता चले। तो अब हम केस स्टडी पढ़ते हैं। Akanksha, Nikita and Parishma are the owner of a handicraft unit in the urban area of a Dibrugarh in Assam. देखो तीन लड़कियां हैं, आकांक्षा, निकिता एंड परिश्मा, जो कि ऑनर है किस चीज़ की, हैंडीक्राफ्ट यूनिट की, कहाँ पर, अर्बन एरिया डिब्रूगढ़ असम में, ठीक है। Which is involve in the manufacturing and marketing of शीतल पट्टी। क्या बनता है वहाँ पे गाइस, शीतल पट्टी। शीतल पट्टी क्या होता है, ट्रेडिशनल मैट, असम के मैट होते हैं, वो वहाँ पे उनकी यूनिट में बनते हैं। सेकेंड चीज़ क्या बनती है, जप्पी। जप्पी बोले तो द ट्रेडिशनल हेडगियर।
टोपी होती है असम की, वो बनती है, उसे जप्पी बोला जाता है। They decided to shift this manufacturing unit to a rural area with an objective of reducing the cost. वो कहते हैं हमें तो रूरल एरिया में जाना है ताकि हमारी जो यूनिट चलाने की कॉस्ट आ रही है वो कम आए। आगे वो कहते हैं providing job opportunity to the locals, ताकि भाई रूरल एरिया के लोगों को भी जॉब मिल सके, ठीक है। आगे वो कहते हैं they follow the functional structure in the organisation with view to increasing managerial and operational efficiency. वो एक पर्टिकुलर आ, क्या कहते हैं स्ट्रक्चर फॉलो कर रहे हैं, फंक्शनल। फंक्शनल स्ट्रक्चर कौन सा होता है गाइस ऑर्गेनाइजेशन का, जिसमें हमारे डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं, लाइक परचेज डिपार्टमेंट होता है, प्रोडक्शन डिपार्टमेंट होता है, हमारा सेल्स डिपार्टमेंट होता है, एचआर, फाइनेंस, यानी कि कामों को डिपार्टमेंट्स, एक तरीके के काम का एक डिपार्टमेंट बना दिया जाता है। फाइनेंस के सारे काम फाइनेंस डिपार्टमेंट में होते हैं, तो उसे फंक्शनल ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर कहते हैं, ठीक है। उन्होंने ऐसा बना रखा है। They assessed and analyzed the type and number of employees required. उन्होंने क्या असेस किया गाइस, कितने टाइप के और कितने लोग हमें चाहिए, ठीक है। Keeping in mind that they had to encourage the women and the people with the special need belonging to the rural area, कि भाई हमें लोगों को जिन्हें ज़रूरत है और औरतों को काम भी देना है, तो उन्होंने असेस कर लिया कि हमारे पास कितना काम है और कितने लोग कर सकते हैं। सो, देखो किस चीज़ के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। यहाँ पर बात हो रही है गाइज staffing का फर्स्ट जो स्टेप होता है that is the estimation of man power requirement. Estimation of man power requirement में हम क्या पता लगाते हैं, हम वर्कलोड एंड वर्कफोर्स का पता लगाते हैं। वर्कलोड और वर्कफोर्स बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, एग्जाम में पूछे जाते हैं अक्सर। वर्कलोड एनालिसिस किसे कहते हैं गाइस? वर्कलोड में हम लोग ये पता लगाते हैं कि हमारे पास कितना काम है, लाइक इतना काम है, इतना काम कितने बंदे कर सकते हैं, चार बंदे कर सकते हैं। That is a workload analysis कि हमारे पास कितना काम है, कितने टाइप का काम है और कितने लोगों की हमें नीड है उस काम को कंप्लीट करने में। वर्कफोर्स, अब हमारे पास एक्चुअल में कितने बंदे हैं, ज़्यादा तो नहीं है। अगर हमें चार बंदे की नीड है और हमारे पास पांच बंदा है, ओवर स्टाफ्ड है हम। चार बंदे की नीड है, हमारे पास सिर्फ तीन बंदा है, अंडर स्टाफ्ड है हम। तो ये चीज़ staffing के फर्स्ट स्टेप में पता लगाई जाती है, ठीक है। अब ये हमसे नेक्स्ट थ्री स्टेप पूछ रहे हैं जो, अ, इनको लेने हैं। तो देखो जब भी हमें estimation of man power requirement पता चल जाती है तो अब हमारा नेक्स्ट कदम होता है उन लोगों को रिक्रूट करना। अगर हमारे पास कम है स्टाफ तो हमारा सेकेंड स्टेप होता है रिक्रूटमेंट, थर्ड स्टेप होता है गाइज उनका सिलेक्शन, फोर्थ स्टेप होता है उनका प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन। तो आठ स्टेप हैं, उनमें से इन्होंने हमसे पहले के बाद वाले तीन पूछे हैं, वो हम बता देंगे। इसके बाद जो गाइज नेक्स्ट केस स्टडी है जिसमें identify and the next two steps बताने हैं that the Rahul has to follow in the staffing process after selecting the above heads. यानी कि जो राहुल है गाइज उसने, uh, सेलेक्ट कर लिए हेड्स को, अब उसको दो स्टेप हमें आगे के बताने हैं, ठीक है। राहुल कौन है? Director of a garment company. कौन है? डायरेक्टर है गारमेंट कंपनी का। Is planning to manufacturing a bags for utilization of waste material of one of his garment unit. वो कहता है जो सामान बच रहा है ना कपड़े का, उससे क्यों ना हम बैग बनाने लग जाएं। He decided that this manufacturing unit will be set up in a rural area of Orissa. Orissa के गांव में जाके हम इसे सेटअप करेंगे। Where people have very less job opportunity, जहाँ पे लोगों के पास जॉब अपॉर्चुनिटी नहीं है, and labour is available at a very low rate, और हमें सस्ते दामों पर लेबर भी मिल जाएगी। He also thought of giving equal opportunity to men and women, सबको यानी कि आदमी औरत दोनों को बराबर का अधिकार दिया जाएगा। For this he selected S Chatterjee. उसने किसको सेलेक्ट किया? एस चटर्जी को सेलेक्ट किया। Inderjeet Kaur, Aslam and Sarabjit as a head of a sales, accounts, purchase and production department. हर एक डिपार्टमेंट के उसने हेड सेलेक्ट कर लिए। अब इन्होंने हमसे पूछा है, सिलेक्शन उसने कर लिया है, next two step that Rahul has to follow in the staffing process. Staffing में जब हम सिलेक्शन कर लेते हैं उसके बाद क्या होता है? प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन। प्लेसमेंट मतलब उनको उनकी जॉब पोजीशन देना, और ओरिएंटेशन मतलब क्या हो गया, उनका इंट्रोडक्शन। लेकिन प्लेसमेंट एंड ओरिएंटेशन एक स्टेप है। नेक्स्ट स्टेप होता है गाइस उनको ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट प्रोवाइड करना, ठीक है। तो वो दो स्टेप हमें यहाँ पे बताने थे। गाइज आज की इस वीडियो में हम इतनी केस स्टडी करेंगे। आई होप आप लोगों को समझ आई होगी। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट Case Studies करेंगे। और अगर आपको भी किसी भी केस स्टडी में कोई डिफिकल्टी आती है तो आप पिक शेयर कर सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है tabita massey, ठीक है, ताकि वहाँ पर मैं आपको एक्सप्लेन कर सकती हूँ। और बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नई Case Studies के साथ। Thank you.